So hello guys, welcome back to another video. ये वीडियो प्रॉपर STRATEGY के ऊपर होने वाला है। लाइक अगर आप OPTION BUYING या फिर सेलिंग करते हो तो आपको CPR कैसे हेल्प करेगा, तो हम लोग इस सेटअप और STRATEGY को पूरे पूरे वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये एक वीडियो नहीं होने वाला, ये एक सीरीज़ होने वाला है, ठीक है। तो हम लोग सारा चीज़ को पार्ट बाय पार्ट देखेंगे और उसका प्रॉपर बैक टेस्ट भी करेंगे। सो प्लीज़ अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लेना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करके बताना अगर ये आपको हेल्प कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो चलो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं, सबसे पहले इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि CPR होता क्या है। तो पहला ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन होगा, बस थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में जान लेते हैं कि क्या होता है। तो CPR का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल पिवट रेंज, ठीक है। अब CPR चार्ट के ऊपर आपको दिखेगा कैसे, ये तीन लाइन में दिखेगा CPR, ठीक है। फर्स्ट वाले को हम लोग टॉप पिवट बोलते हैं, इस ये आपका सेंट्रल पिवट हो गया, मेन आपका सेंट्रल पिवट ये हो गया, एंड जो थर्ड आपका होता है वो बॉटम पिवट कहलाता है। अगर आपको चार्ट के ऊपर देखना है कि चार्ट के ऊपर ये कैसा दिखेगा तो मैं आपको भी दिखा देता हूँ कि चार्ट के ऊपर आपको ये ऐसा दिखेगा। इसका प्रॉपर नाम आप देख लो, यहाँ पे तीनों का नाम मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ऊपर वाला टॉप पिवट ऊपर वाले को बोलते हैं, सेंट्रल पिवट बीच वाले को बोलते हैं और बॉटम पिवट सबसे नीचे वाले को बोलते हैं। अब आपको इसका फॉर्मूला जानने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखो अभी यहाँ पे मैंने ZERODHA का वर्सिटी खोल के रखा है। सो अभी देखो मैंने यहाँ पे ZERODHA का जो वर्सिटी है उसको खोल करके रखा है। अगर आपको इसके बारे में और ज़्यादा जानना है तो मैं इसका लिंक, डायरेक्ट लिंक नीचे दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर के ईजिली पढ़ सकते हो। ये सारा कुछ जो फार्मूला है, अभी जो लेटेस्ट जितना भी सॉफ्टवेयर आ रहा है उसके अंदर ये पहले से आपको मिलेगा, तो आपको ये सारा फार्मूला जानने का ज़रूरत नहीं है, ये आपको इनबिल्ट मिल जाएगा सारे सॉफ्टवेयर के अंदर। सो हम लोग पहले देख लेते हैं कि CPR एक्चुअली में काम कैसे करता है और क्या होता है। तो CPR देखो, CPR सपोर्ट और रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है मार्केट के अंदर। अगर प्राइस CPR के ऊपर है, CPR अगर मान लो कि CPR इस लेवल पे है एंड प्राइस इसके ऊपर कहीं ओपन होता है, तो इसको हम लोग बुलिश बोलते हैं कि मार्केट बुलिश होने वाला है इस दिन पे, क्योंकि CPR नीचे है और मार्केट ऊपर खुला है। तो इस दिन हम अपॉर्चुनिटी क्या ढूंढेंगे कि मान लो मार्केट यहाँ पे नीचे CPR को टेस्ट करके सपोर्ट लेने आएगा, तो हम लोग यहाँ पे रिवर्सल के लिए प्लान कर सकते हैं। तो अगर मार्केट मान लो कि CPR के ऊपर है तो ये बुलिश होता है, लेकिन डायरेक्ट हम लोगों को इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना है, हम लोग सारा कुछ आगे चल के देखेंगे। और मान लो कि प्राइस जो है वो CPR के नीचे कहीं मूव कर रहा है, तो हम लोग सेलिंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे और इसको बियरिश कहते हैं, ठीक है। इसको हम लोग बियरिश कहते हैं क्योंकि प्राइस CPR के नीचे है। एंड देखो यहाँ पे प्राइस मान लो कि इस लेवल पे अभी है, प्राइस यहाँ पे है, और प्राइस जैसे ही CPR को किसी भी तीनों में से किसी भी लाइन को अगर ये टच करेगा तो हम लोग यहाँ से रिवर्सल ढूंढेंगे, सेल के साइड में एंट्री ढूंढेंगे। तो ये होता है CPR का काम। CPR लाइक अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो सपोर्ट प्रोवाइड करता है, अगर मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर है तो ये आपका रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा मार्केट को। और ये मोस्ट पावरफुल इंडिकेटर होता है, क्योंकि देखो मूविंग एवरेजेस और जितना भी RSI है वो सारा लैगिंग है, लेकिन CPR और पिवट ऐसा है जो इंटैक्ट रहेगा, ये आपका प्राइस के साथ बार बार चेंज नहीं होगा। अगर मान लो आपने इंट्राडे में इसको डाल रखा है चार्ट के ऊपर तो ये फिक्स रहेगा, ऐसा नहीं है कि प्राइस ऊपर गया तो ये CPR भी ऊपर चेंज हो रहा है, ये एक जगह फिक्स रहेगा। हर दिन का CPR अलग अलग एक लेवल पे फिक्स रहता है। अभी इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या आ जाता है कि CPR जो होता है वो तीन तरीके का होता है। एक CPR जो होता है वो वाइड CPR होता है, ठीक है। वाइड CPR मतलब इन तीनों का जो तीनों का लाइन होगा वो लाइन का लेंथ बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, ये आपका वाइड CPR हो गया। तो wide CPR generally sideways market को शो करता है कि लाइक मार्केट साइडवेज होने वाला है, और स्पेशली NIFTY और BANKNIFTY के केस में, ठीक है। सो वाइड CPR जो है वो आपको साइडवेज मार्केट को दिखाता है कि आज इस दिन मार्केट मतलब कोई ट्रेंड ही नहीं होने वाला है, लाइक साइडवेज होने वाला है, किसी एक पर्टिकुलर लेवल पे ही चलने वाला है। सेकंड जो आ जाता है वो नैरो CPR। नैरो CPR मतलब ये देखो, नैरो CPR मतलब बहुत ही पतला तीनों लाइन हो जाएगा। और इस दिन ज़्यादातर मार्केट में देखा क्या गया है कि अगर ये आता है तो मार्केट ट्रेंडी होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। Seventy percent of the time ये ट्रेंडी हो जाएगा मार्केट, अगर CPR आपको नैरो इस टाइप का मिल गया तो। और इस दिन हम लोगों को बहुत ही अच्छा ट्रेड मिल सकता है अगर आप बैक टेस्ट किए हुए हो, आपको अच्छा से इसके बारे में नॉलेज है तो। और थर्ड काइंड ऑफ आ जाता है कि normal CPR। Like normal CPR के अंदर आपको दो तरीके का मिल जाएगा। एक नॉर्मल, इस दिन मतलब मान लो कि CPR एकदम नैरो भी है लेकिन मार्केट उस दिन भी साइडवेज है, और यहाँ पे देख लो कि एक, एक सिंगल लाइन आपको कभी-कभी दिखेगा एकदम पतला सा, इसका जस्ट पतला सा आपको यहाँ पे एक लाइन दिख जाएगा जो आपको विजिबल भी नहीं होगा अच्छे से। हम लोग सारा कुछ कभी चार्ट के ऊपर देखेंगे तो हम लोग सारा कुछ हम लोग को क्लियर हो जाएगा। और इस दिन भी मार्केट मान लो कि साइडवेज हो जाएगा, ट्रेंड ही नहीं होगा। तो ये नैरो का इसका थर्ड, हम लोग थर्ड में इसको डिस्कस कर लिए। अभी हम लोग एक्चुअल चार्ट पे देख लेते हैं कि CPR को हम लोगों को लगाना कैसे है और कैसे हम लोग को इसके बेसिस पे ट्रेड लेना है, स्पेशली OPTION BUYING के लिए, क्योंकि मैं ऑप्शन बायर हूँ और मैं आपको OPTION BUYING के लिए इसको बताने वाला हूँ। सो देखो, आपको सबसे पहले यहाँ पे सर्च करना है। मैं, मेरे, मेरे चार्ट पे अभी लगा हुआ है, मैं इसको भी हटा देता हूँ। आपको इंडिकेटर के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे CPR आपको सर्च करना है, CPR by KGS आपको सर्च करना है। जो फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा आप उसको लगा लो चार्ट के ऊपर। सो आप देखोगे तो हम लोग का यहाँ पे चार्ट के ऊपर CPR लग चुका है। ये CPR प्लस पिवट है, हम लोगों को इसको सेटिंग को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। सो हम लोग का CPR यहाँ पे आप देखोगे तो CPR यहाँ पे लग चुका है। अब हम लोग को इसका सेटिंग को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। तो सेटिंग पे चेंज करने के लिए यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करते हैं इसके। अभी मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। देखो अब यहाँ पे आपको वीकली पिवट नहीं चाहिए, मंथली पिवट नहीं चाहिए, ये सारा कुछ को आप डिसेबल कर लो। जैसे जैसे मैं कर लूँ आप कर लो। ये दो पॉइंट को आप इनेबल रखना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे लो, अगर आप इंडेक्स ट्रेडर हो तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। आपको इसके लिए मैं एक पार्टिकुलर वीडियो बना दूंगा, उसमें आपको ये STRATEGY कैसे यूज़ करना है OPTION BUYING के लिए, या फिर आप इंडेक्स के अंदर ट्रेड करते हो तो आपको कैसे यूज़ करना है, मैं उस पर बना दूंगा। प्लीज़ कमेंट करके बताना अगर आपको वीडियो चाहिए तो। एंड हम लोग को यहाँ से ये वाला को भी हटा लेना है। फिर देन हम लोग स्टाइल में जाएंगे, थोड़ा बहुत इसको चेंज करेंगे लाइक अपने अकॉर्डिंग। अभी देखो डेली पिवट को है, मैं इसको वाइट कलर का कर लेता हूँ और इसको मैं वाइट को पूरा डार्क कर लेता हूँ। देन इन दोनों, इन दोनों लेवल को मैं येलो रखता हूँ। जनरली मैं इन दोनों लेवल को येलो रखता हूँ। बॉटम, बॉटम पिवट को और अपर पिवट को मैं यहाँ पे येलो रखता हूँ। तो आपको CPR यहाँ पे लग गया। अब अगर आपको ये सारा कुछ पिवट का लेवल चाहिए like R one, R two, R three, ये सारा कुछ चाहिए तो आप रख सकते हो, लेकिन मुझे अभी नहीं चाहिए, मुझे बस यहाँ पे पिवट चाहिए। सो मैं इन सारे चीज़ को भी हटा रहा हूँ यहाँ से।
सो, अभी चार्ट पे देखो तो मैंने सारा कुछ को यहाँ पे हटा दिया, आपको भी सेम ऐसे ही करना है। इन दोनों लेवल को हम लोग बाद में यूज़ करेंगे, लाइक जो नेक्स्ट वीडियो में आएगा उसमें मैं हम लोग इसको यूज़ करेंगे। अभी हम लोग बस पिवट को देखते हैं। सो, अभी मैं इसको टेम्परेरीली इसको भी डिसेबल कर देता हूँ एंड बस CPR को भी हम लोग देखते हैं कि CPR के बेसिस पे हम लोग को कैसे ट्रेड करना है और क्या करना है। सो, देखो ये रहा मार्केट। अब इस दिन का CPR आप देखो कि CPR क्या है, CPR नैरो CPR है। सो CPR नैरो है तो मार्केट ट्रेंडी था। अगर ये 90% ऑफ द केस में काम करेगा, 10% चांसेस रहेगा कि नहीं करेगा। लेकिन देखो यहाँ पे आपको पहले मार्केट ऊपर गया, नीचे आया एंड देन यहाँ से फिर मार्केट को देखोगे तो मार्केट वापस से ऊपर चला गया। सो, यहाँ पे आपको CPR दिखेगा तो नैरो CPR है। अब देखो नैरो CPR है लेकिन मार्केट ट्रेंडी कब बना, पहले मार्केट ऊपर गया, देन उसके बाद नीचे आया और फिर यहाँ के बाद आने के बाद ट्रेंडी मार्केट बना। तो ये नैरो CPR है, ये हर केस में काम नहीं करेगा। लाइक 90% ऑफ द टाइम ये काम करेगा, 10% चांसेस रहेगा कि ये काम नहीं भी करेगा। सो, इस दिन का मार्केट आपको दिख गया कि ये कैसा है, ठीक है। अभी उसके पहले वाला दिन हम लोगों ने इसको भी डिस्कस किया है कि देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये जो CPR है इसके ऊपर का लाइन और कहीं नहीं है, सारा CPR लेवल एक जगह है। तो इस टाइप का अगर कभी भी मिलेगा तो ये थोड़ा कंफ्यूजन आपको क्लियर, मतलब कंफ्यूजन क्रिएट करेगा आपके दिमाग के अंदर कि हम लोग यहाँ पे ट्रेड कैसे करें। सो, हम लोग इस टाइप के दिन को थोड़ा अवॉइड करेंगे और अगर आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है तो फिर आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन इस दिन देखो तो मार्केट हम लोग का अगेन यहाँ पे साइडवेज मिला है। सो हम लोग अगेन यहाँ पे मार्केट देखो तो साइडवेज चॉपी मार्केट मिला है, तो हम लोग इस पर ट्रेड नहीं कर सकते हैं। देन यहाँ पे देखो वाइड CPR, थोड़ा वाइड CPR है और वाइड CPR तो मार्केट देखो एक रेंज के अंदर मार्केट फंसा हुआ था, कुछ ट्रेंड ही नहीं मिला, मार्केट थोड़ा ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, फिर ऊपर गया नीचे आया, फिर ऊपर गया नीचे आया। तो इस दिन हमको कोई भी क्लियर ट्रेड नहीं मिला। तो CPR वाइड और नैरो CPR आपको जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देखो यहाँ पे मार्केट क्लियरली, मार्केट इसको डायरेक्शन क्लियरली शो कर रहा है। और अगर इस दिन देखो मार्केट, और इसके साथ एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मान लो भी तो मार्केट ऊपर है तो ये भी क्लियरली शाइन शो कर रहा है क्योंकि ये CPR के ऊपर है तो ये हम लोग को बुलिश दिखा रहा है। हम लोग ट्रेड कब लेंगे, जब CPR यहाँ पर आकर के कहीं पे सपोर्ट लेता है और हम लोग को कुछ अच्छा कैंडल बुलिश कैंडल दिखता है तो हम लोग को यहाँ पे ट्रेड लेंगे बाई के साइड में रिवर्सल का। देन अगेन उसके एक दिन पहले आप देखो तो यहाँ पे जो CPR आपको दिखा रहा है ये थोड़ा आपका वाइड CPR है। और इस दिन देखो मार्केट सेम अगेन ट्रेंडी नहीं था, मार्केट इसी एक रेंज में थी, लाइक जो हाई था डे का हाई था, फर्स्ट कैंडल का हाई था उसी कैंडल के अंदर में और नीचे में एक लेवल के अंदर में था मार्केट। अब देखो इस दिन हम लोग को इसके साथ एक और चीज़ क्लियर क्या हो जाएगा कि यहाँ पे हम लोग को बाई और सेल का भी एंट्री मिल रहा है। हम लोग वो सारा चीज़ को भी डिस्कस कर लेंगे अगले वीडियो में, लेकिन अभी पहले हम लोग CPR के बारे में जान लेते हैं कि CPR क्या है, वाइड और नैरो CPR क्या होता है। जो सेकंड पार्ट आएगा वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा, उसमें हम लोग बाई और सेल के बारे में देखेंगे। अभी हम लोग CPR के बारे में पहले देखते हैं। अब इस दिन का CPR आप देखो कि यहाँ पे CPR कितना नैरो CPR है।
अब ये CPR कितना नैरो, लेकिन मार्केट इनिशियली रेंज के अंदर था, लाइक मार्केट ऊपर गया फिर नीचे आया। यहाँ पे मार्केट आने के बाद एक बुलिश कैंडल बनाया, देन मार्केट उसके बाद ट्रेंडी हो गया। सो ये जो नैरो CPR है ये शो करता है मार्केट को कि मार्केट ट्रेंडी हो सकता है। हम लोग को इस बेस्ट केस में क्या मिलता है यहाँ पे कि मान लो कि प्राइस अभी ऊपर है, अब ये नीचे आया तो हम लोग को कहीं CPR के आसपास कहीं पे मिलता अगर इस टाइप का कैंडल, तो हम लोग डायरेक्टली ट्रेड ले लेते हैं। हम लोग ये सारा चीज़ को सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना आपको सेकंड पार्ट चाहिए या फिर नहीं चाहिए। देन उसके एक दिन पहले का भी अगर आप देखोगे तो CPR कितना नैरो CPR था, एंड देन देखो मार्केट ट्रेंडी था, मार्केट साइडवेज नहीं था, लाइक ऊपर से डायरेक्ट नीचे आया, CPR पे यहाँ पे सपोर्ट लिया, देन मार्केट ऊपर चला गया। सो हम लोग ये सारा कुछ STRATEGY को डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग बस इसको देख लेते हैं, ओवरव्यू देख लेते हैं। यहाँ पे देखोगे तो वाइडर CPR, CPR कितना वाइड है, देन मार्केट अगेन साइडवेज था इनिशियल लेवल पे, देन इसका हाई जैसे ही ब्रेक हुआ, यहाँ पे पहले एक, एक बार फेक आउट किया, इस बहुत लोगों का स्टॉप लॉस सेट किया, देन मार्केट ट्रेंडी हो गया। और ये ट्रेंड आपको इतना ट्रेंड बहुत ज़्यादा है, आपको अगर आप ऑप्शन बायर हो, अगर आप इसमें से इतना भी आप कवर कर लेते हो तो आपका मोर देन इनफ है। लाइक ऑप्शन बायर को क्विक एंट्री और क्विक एग्जिट चाहिए और ऑप्शन सेलर का जस्ट अपोजिट है। सो, यहाँ पे आप देखोगे तो ये देखो CPR कितना नैरो है और यहाँ पे मार्केट का ट्रेंड देखो, ट्रेंड अप ट्रेंड था, कम्प्लीटली बुलिश मार्केट था। अब इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है कि अगर मान लो यहाँ पे नैरो CPR आपको दिख रहा है तो नेक्स्ट डे चांसेस होता है कि जो आपको CPR मिलेगा वो वाइड CPR मिलेगा। ये हर केस में पॉसिबल नहीं है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये देखा गया है कि अगर आपको आज नैरो CPR मिल रहा है तो चांसेस होता है कि अगले दिन या फिर उसके नेक्स्ट आने वाले टाइम में आपको जो CPR है वो वाइड CPR दिखेगा और मार्केट में भी साइडवेज हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग को क्लियरली चार्ट के ऊपर भी दिख रहा है कि यहाँ पे नैरो CPR है एंड यहाँ पे वाइड CPR है, एंड वाइड CPR के बाद फिर से आपको नैरो CPR दिखेगा। अब देखो यहाँ भी आप CPR को देखो और इस CPR को देखो, ये नैरो CPR और इससे भी ज़्यादा नैरो CPR यहाँ पे है। अब ये नैरो CPR हो गया, उसके बाद हम लोग को वाइड CPR देखने को मिला। सो, ये सारा कुछ फर्स्ट पार्ट के अंदर था। मिलते हैं अगले पार्ट में, उसमें हम लोग इस डायरेक्ट STRATEGY के ऊपर बात करेंगे कि क्या STRATEGY होने वाला है। So thank you guys, thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।